तो hello everyone, welcome back. And episode की स्टार्ट में हम लोग गन को देखते हैं जो कि ईद की बातों को सोच रहा होता है, because उसका बेस्ट फ्रेंड है यार, तो उसे बिलीव नहीं हो पा रहा होता कि वो उसके साथ ऐसा भी कर सकता है। एंड वो ये भी सोच रहा होता है कि पता नहीं सडनली we के साथ ऐसा क्या हो गया जो वो ऐसे बिहेव कर रही है और इतना ज़्यादा चेंज हो गई। एंड फिर सीन पुलिस स्टेशन में शिफ्ट होता है जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इंस्पेक्टर ना ईद को बताता है कि निफा को शूट किया गया है। एंड एक बंदा था जिसने ऑन और सिंह को एक साथ सी साइड पे देखा था, बट अब वो बंदा ना मिसिंग है। तो ये समझ जाता है कि ये सब ऑन ने ही सिंह के साथ मिलके किया है और अब गन डेंजर में है। एंड फिर इधर हम लोग विमाला को देखते हैं जो कि फिर से परिन के साथ उसके होटल परिंता में जॉब करना स्टार्ट कर देती है। Then फिर मीता उसके लिए लंच लेके आती है, तो वीमाला को ना उस खाने की स्मेल से प्रॉब्लम हो जाती है एंड वो वॉशरूम में चले जाती है। तो मीता वीमाला के पास जाती है एंड उसे पूछती है कि तुम ठीक हो ना, I think it's morning sickness. तो वी उसे बोलती है कि वो बिल्कुल ठीक है और उसे अपनी बेबी के लिए ना स्ट्रॉन्ग तो रहना ही पड़ेगा। एंड बहुत ज़्यादा सेंटी हो जाती है। तो मीता उसे बोलती है कि बट अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो ना तो तुम मुझे बताना, ओके। एंड वो विमाला को हक करती है एंड कंसोल करने लगती है। और इधर हम लोग गन को देखते हैं जो कि ईद को मिलता है और उसे पूछता है कि तुम मुझे क्या बताने वाले थे। हाँ, तो ईद वॉज लाइक हाँ जब मैं बता रहा था तब तो सुन नहीं रहा था, बट चलो छोड़ो, और अब ना मेरी बात ध्यान से सुन कि बी के पास जो बेबी है ना वो तेरा है, मेरा नहीं, और मैंने कभी उसे वैसी नज़र से नहीं देखा जैसा तू सोच रहा है। एंड we ना वो तुझसे बहुत ज़्यादा नाराज़ है because ऑन और तेरे बीच जो भी कांड हुआ है ना उसे उसके बारे में पता चल गया है, इसीलिए वो तुमसे झूठ बोली कि ये बेबी मेरा है। तो गन वॉज लाइक हाय अब मैं क्या करूं, because वो तो बीमाला को पहले ही बहुत कुछ सुना दिया है। एंड वो ईद को बताता है कि उस रात ना वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक था इसीलिए वो सब कुछ हो गया, बट अब ऐसा कभी भी नहीं होगा। और फिर वो ईद को सॉरी एंड थैंक यू दोनों बोलता है। अब सॉरी तो इसीलिए बिकॉज उसने पहले ईद की बात जो नहीं सुनी थी, ईद की क्या इवन किसी की भी नहीं सुनी थी, तो सॉरी तो बनता ही है। और थैंक्स इसीलिए बिकॉज ईद ने गन की इतनी ज़्यादा हेल्प जो की। तो ईद वॉज लाइक अरे नहीं इट्स ओके चलता है, बट अब ना वी को वापस अपने पास लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी तेरी है, ओके। एंड वो उसे निफा के मर्डर के बारे में भी बताता है, तो गन काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। देन सीन कट होता है और फिर हम लोग ईद को वापस से स्टारलाइट में देखते हैं जो कि फिर से अपना काम करना स्टार्ट कर देता है। तब भी वहाँ पे उन पहुँच जाती है एंड वो उसे क्वेश्चन करती है कि तुम दोबारा से यहाँ क्यों आए हो, हाँ गन ने तुम्हें फायर कर दिया है ना, रुको मैं अभी जाके गन को बताती हूँ, बिकॉज अभी उसे पता नहीं है ना कि गन और ईद वापस से फ्रेंड्स बन गए हैं। तभी मिस पी उसे बताती हैं कि उन्होंने ईद को यहाँ पे वापस बुलाया है। और रही बात गन की, तो फिलहाल ना वो काम से बाहर गया है, कुछ दिनों बाद आएगा। और आपके लिए उसने मैसेज छोड़ा है कि ऑन ना यहाँ से जा सकती है, बिकॉज अब जब गन ही स्टारलाइट में नहीं है तो वो यहाँ पे रुक के क्या करेगी। तो ऑन को ना ये सुन के बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो गुस्सा करके वहाँ से चले जाती है। और इधर हम लोग गन को देखते हैं जो कि एक्चुअली में ना कहीं भी नहीं गया होता, वो तो वी माला से मिलने के लिए आया होता है ताकि वो वी को मना सके, बट वी तो उसे देखते ही गुस्सा आ जाती है और कहती है कि अब दोबारा से यहाँ पे क्या लेने के लिए आए हो। तो गन कहता है कि उसे ना इतने सब कुछ सच सच बता दिया है और मैं यहाँ तुमसे माफ़ी मांगने के लिए आया हूँ अबाउट ऑन।
तो वी कहती है कि मुझसे माफ़ी क्यों मांग रहे हो, हाँ ऑन के साथ जो भी है वो तुम्हारी प्रॉब्लम है, मुझे इन्वॉल्व मत करो। तो गन कहता है कि तो तुम भी तो ऑन को हमारे मैटर में इन्वॉल्व कर रही हो ना, और उसे बहुत ही अच्छे से समझा रहा होता है कि अब ऑन ना उन दोनों के बीच कभी भी नहीं आएगी एंड ऑन और उसके बीच जो भी था ना वो ख़त्म हो चुका है, वो दोनों अलग हो चुके हैं। और वी को सॉरी भी बोलता है और कहता है कि अब वो वैसी मिस्टेक ना दोबारा कभी भी नहीं करेगा एंड प्लीज़ प्लीज़ बोल के अपने बेबी के लिए फिर से रीस्टार्ट करने का बोल रहा होता है। बट वी माला ना ये सुन के बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है एंड वो उसे रोते हुए कहती है कि तुम कुछ भी बोलो बट मुझे पता है कि ऑन तुम्हें कभी भी नहीं जाने देगी। And listen to me carefully कि मेरे पेट में जो बेबी है ना वो तुम्हारा ही है, बट मैंने तुमसे झूठ बोला क्योंकि मैं तुम्हारी लाइफ से बाहर जाना चाहती थी। तो इस पे गन इमोशनल होते हुए उसे कहता है कि ये मेरा भी बेबी है तो तुम इसे मुझसे दूर कैसे ले जा सकती हो। तो वी उसे बताती है कि ऑन I थी उसके पास एंड वो उससे सॉरी सॉरी बोल के एंड बेगिंग करते हुए अपनी फैमिली वापस मांग रही थी और मैं किसी को भी अपनी फैमिली को हर्ट करने नहीं दे सकती because उसे पता है ना कि ऑन थोड़ा खिसकेले भेजे वाली है। तो गन इमोशनल होते हुए विमाला को हक करता है एंड उसे कहता है कि मैं तुम्हें और अपने बेबी को कभी भी डेंजर में नहीं डालूंगा एंड मैं पिम और अपने बेबी के लिए एक अच्छा फादर बनूंगा, प्लीज़ विमाला मुझे एक चांस दे दो। एंड वो उससे बैगिंग करते हुए एक चांस मांग रहा होता है, लेकिन विमाला थोड़ी मानने वाली थी एंड वो उसे कहती है कि अगर तुम सच्ची में मुझे और हमारे बेबी को प्यार करते हो ना तो हमें जाने दो। एंड दोनों ही बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं और सीन भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। और फिर विमाला वहाँ से चले जाती है, गन उसके पीछे जाता है बट परिन उसे रोक लेता है because वो सारी कॉन्वर्सेशन तो सुन ही लिया था। और वो गन को बोलता है कि तुम्हें ना उसे थोड़ा सा टाइम देना चाहिए, वो मेरी बहन है बट उसने बहुत कुछ झेला है स्पेशली ऑन को। तो गन उसे कहता है कि सॉरी फॉर एवरीथिंग बट मैं जल्दी सब कुछ ठीक कर दूंगा और अब मुझे पता भी है कि मैं किसे प्यार करता हूँ। तो परिन उसे कहता है कि तब तो जिस पर्सन को तुम इतना ज़्यादा प्यार करते हो उसे प्रोटेक्ट करने के लिए तुम्हें कुछ भी करना पड़ेगा because on ना बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। तो गन कहता है कि don't worry, जल्दी डिवोर्स के बाद पिम की कस्टडी मुझे मिल जाएगी तो मैं पिम की अच्छे से केयर कर पाऊंगा एंड then मैं वी को भी ये प्रूव करूंगा कि मैं उसके लिए कितना ज़्यादा सिंसियर हूँ, उसे कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ और इस बार बंदा गिव अप नहीं करने वाला। तो परिन ना यहाँ पे गन को धमकी देते हुए कहता है कि बट अगर तुम ऑन को वी की लाइफ से बाहर नहीं निकाल पाए ना तो मैं ज़रूर तुम्हें वी की लाइफ से बाहर निकाल दूंगा because मुझे भी अपनी सिस्टर को प्रोटेक्ट करना है। तो गन वॉज लाइक अरे नहीं नहीं साले साहब मैं समझ गया और मैं तुम्हें भी खुद को प्रूव करके रहूँगा। तो परिन कहता है कि मेरा मोरल सपोर्ट है तुम्हारे साथ और अगर तुम्हें हेल्प की ज़रूरत हो तो ज़रूर बताना, ओके। और फिर वहाँ से चले जाता है। एंड then scene cut होता है और हम लोग देखते हैं नेक्स्ट सीन में कि गन वी के घर जाता है उसे मनाने के लिए, बट बाहर ही उसे सासू माँ मिल जाती हैं जो कि पौधों को पानी दे रही होती हैं। तो गन सोचने लगता है कि अब अगर उसे भी चाहिए तो सासू माँ को तो फेस करना ही पड़ेगा ना। एंड then बंदा बहुत ही ज़्यादा हिम्मत करके अंदर जाता है और सासू माँ को हेलो बोलता है। तो विकी मॉम तो डर ही जाती हैं और गन का रिएक्शन वाज लाइक नहीं नहीं सासू माँ फिर से पानी मत फेंकना, फेंका फेंका फेंका। बट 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 इस बार ना सासू माँ का बिहेवियर एंड टोन दोनों ही चेंज होता है और वो फटाक से पानी का पाइप छोड़ दिया और गन को पूछती है अरे दामाद जी आप हो क्या, आपने खाना वाना खाया या फिर नहीं? तो ये सुन के ना बेचारा गन तो बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है कि लाइक हैं मुझे बोल रही हैं। तो मॉम कहती हैं कि हाँ हाँ तुम्ही को बोल रही हूँ। एंड कहती हैं कि मुझे ना विमाला ने सब कुछ बता दिया है कि ये बेबी तुम्हारा ही है और तुम ना आपसे मुझे मॉम कह के बुलाओ because अब हम एक फैमिली है ना। तो ये सब सुन के ना गन तो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हो जाता है कि चलो एटलीस्ट सासू माँ को मनाने में उसे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। और वो उन्हें बहुत ही प्यार से फिर से हेलो मॉम बोलता है। तो मॉम का रिएक्शन वाज लाइक ओ मेरा दामाद कितना संस्कारी एंड क्यूट है टाइप होता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा फनी हो जाता है। एंड then वो आंट को साइड करते हुए दामाद जी के लिए चाय पानी रेडी करने का बोलती हैं और गन को बहुत ही प्यार से अंदर लेके जाती हैं। तो ये सब देख के ना आंट तो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो जाती हैं कि लाइक इतना जल्दी हृदय परिवर्तन ये कैसे हो गया भाई। बट अब जब दामाद इतना ज़्यादा अमीर हो और उसका खुद का होटल हो तो ऑब्वियस ही बात है कि हृदय परिवर्तन तो होगा ही ना। और सीन भी बहुत ज़्यादा फनी हो जाता है। Then फिर गन अंदर जाके आंट एंड मॉम को सॉरी बोलता है और बताता है कि वो वीमाला एंड बेबी की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए रेडी है। तो उसकी मॉम पूछती है कि बट तुम्हारी एक्स वाइफ का क्या? हाँ तो गन बताता है कि उनका जल्दी डिवोर्स होने वाला है एंड डिवोर्स के बाद वो विमाला से शादी के बारे में पूछेगा। तभी पीछे से भी आ जाती है एंड वो कहती है कि कौन तुमसे शादी करने वाला है। हाँ तो ये सुन के गन बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। फिर विमाला गन को बाहर लेके जाती है एंड वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें बोली थी ना कि हमें जाने दो। तो गन उसे हक करता है एंड कहता है कि मैं तुम दोनों को कभी नहीं जाने दूंगा। एंड उससे फिर से एक और चांस मांग रहा होता है। तो भी कहती है कि तुम ना वो चांस ऑलरेडी गवा चुके हो। तो वहाँ पे गन उसे बोलता है कि I know तुम मुझसे बहुत ज़्यादा गुस्सा हो and I am sorry for that. Then फिर वो वी के पेट पे हाथ रखते हुए बेबी को बोलता है कि बेबी प्लीज़ अपनी मॉम को बोलो ना कि वो मुझसे गुस्सा ना हो। एंड बहुत ही क्यूट तरीके से वीमाला की तरफ देखने लगता है। एंड then वो उसे कहता है कि उसने ना उसे बहुत ज़्यादा मिस किया because कोई भी उसकी केयर करने के लिए नहीं था एंड वो ऑलमोस्ट मरने वाला था। तो ये सुन के भी बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है कि लाइक हैं ऑलमोस्ट मरने वाले थे because उसे गन के एक्सीडेंट के बारे में पता नहीं है ना। तो गन उसे बोलता है कि हाँ क्योंकि मेरा एक्सीडेंट हो गया था। क्यों तुम्हें नहीं पता? Because on उसे तो बोली थी कि उसने वी को सब कुछ बता दिया है। तो वी उसे कहती है कि तुम मरो या फिर जियो, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और मुझे फॉलो करना बंद करो, अदरवाइज मैं फिर से भाग जाऊंगी। एंड गुस्सा करके वहां से चली जाती है। एंड then gun का रिएक्शन वाज लाइक कि ऑन तुमने फिर से मुझे झूठ बोला। हाँ और फिर सीन ऑन पे शिफ्ट होता है जिसे मारुत कॉल करके गुड न्यूज़ देता है कि वो ये डिवोर्स केस जीत गई है और अब गन की प्रॉपर्टी इवन स्टार लाइट की हाफ ऑनर भी बन चुकी है, वो भी लीगली। तो ये सुन के ना ऑन बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। एंड then scene फिर वी पे शिफ्ट होता है जो कि सेम नाइट सोने की कोशिश कर रही होती है बट वो गन के बारे में ही सोच रही होती है। और फिर वो विंडो से बाहर देखती है कि गन घर गया या फिर नहीं, बट गन तो अभी भी वहीं पे खड़ा होता है और मच्छरों की फुल ऑन पार्टी चल रही होती है। तभी आंट एंड मॉम उसे देखती हैं और दोनों को लगता है कि वो पक्का चोर है और दोनों ही अपने अपने हथियार लेके पहुंच जाती हैं गन को मारने के लिए। और मम्मी जी तो गन की अच्छे से धुलाई कर देती है। और जब वो गन को देखती है ना तो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाती हैं कि लाइक है दामाद जी ये आप हो, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, अपने घर नहीं गए?
तो गन वॉज लाइक सासू माँ पहले आपकी बेटी को तो मना लूँ एंड वो उनकी तरफ स्माइल करने लगता है। तो वी की मॉम उसे अंदर लेके जाती है और वी माला भी ये सब कुछ देख रही होती है। एंड then फिर वी की मॉम गन को जो मच्छरों ने इतने सारे लव बाइट्स दिए हैं ना उस पर अच्छे से दवाई लगाती है एंड उसे आज रात यहीं पर रुकने का बोलती है और एडवाइस करती है कि उसे इतने ईजिली गिव अप नहीं करना है, डटे रहना है जब तक वी माला उसे माफ़ ना कर दे। तो गन भी उन्हें बोलता है कि ऑफकोर्स सासू माँ, I will never give up, अब तो मैं अपने बीबी एंड बच्चे को यहाँ से लेके ही जाऊँगा। और इधर हम लोग ऑन को देखते हैं जो कि मारुत को मिलती है और मारुत ना बहुत ज़्यादा हैप्पी होता है कि फाइनली ऑन का डिवोर्स हो चुका है, अब वो उससे शादी कर लेगा एंड वो उसे शादी करने का भी बोलता है। तो ऑन वॉज लाइक कौन सी शादी, हाँ किसकी शादी, कोई शादी वादी नहीं होने वाली। एंड वो मारुत की दी हुई रिंग उसे वापस कर देती है। तो ये सब देख के ना मारुत तो बहुत ज़्यादा ही शॉक्ड हो जाता है एंड वो उसे कहता है कि तुम मुझसे मजाक कर रही हो ना राइट। तो ऑन उसे कहती है कि जब मैं तुमसे प्यार ही नहीं करती तो तुमसे शादी क्यों करूँगी, हाँ तुमने मेरी हेल्प की और मैंने तुम्हें रीपे किया, बस हम दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत थी। एंड then वो गन के साथ अपना वो सेक्सी वाला वीडियो क्लिप भी उसे दिखाती है और फिर उसे स्माइल करते हुए फेयरवेल बोल के वहाँ से चली जाती है। और बेचारा मारू तो ये सब कुछ सुन के और देख के बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड रह जाता है और बेचारा पूरा चिल्ला चिल्ला के रोए जा रहा होता है। और ये वाला सीन इस बंदे ने इतने पैशनेट होके परफॉर्म किया है ना कि मत ही पूछो, because ऐसा लग रहा था जैसे सच्ची में बंदे को धोखा मिला हो उसकी गर्लफ्रेंड से। एंड सच्ची में सीन ना बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होता है। फिर सीन वी की मॉम पे शिफ्ट होता है जो कि वी को समझाती है कि तुमसे पहले ये मिस्टेक मैंने भी की है एंड मुझे भी लगता था कि मैं भी अपने बच्चे को अकेले पाल सकती हूँ और ये हुआ भी, बट पूरे तरीके से नहीं। और मैं तुमसे कोई अमीर दामाद की एक्सपेक्टेशन नहीं कर रही हूँ, मैं बस तुम्हारी फैमिली को कंप्लीट देखना चाहती हूँ। तो वी उन्हें कहती है कि उसने अच्छे से डिसाइड कर लिया है और वो इस बेबी को अकेले ही पालने वाली है because वो अपनी फैमिली को हर्ट होते हुए नहीं देख सकती। तो उसकी मॉम उसे और समझाती हैं कि एक बार और अच्छे से सोच लो because तुम्हारी खुशी के लिए ना मैं किसी से भी नहीं डरती, तो फिर ऑन क्या चीज़ है। और फिर वहाँ से चले जाती हैं। एंड then फिर रात को हम लोग देखते हैं कि विमाला गन को देखने के लिए आती है जो कि सोफे पे सो रहा होता है because कुछ भी बोलो बंदी को फिक्र तो अभी भी है। और वो देखती है कि गन की ब्लैंकेट नीचे गिर गई है तो वो फटाक से जाके ना गन को वापस से उसकी ब्लैंकेट उड़ा देती है। बट तभी गन जाग जाता है एंड वो विमाला का हाथ पकड़ते हुए उसे कहता है कि तुम्हें अभी भी मेरी फिक्र है ना। तो वी उसे बोलती है कि वो बस अच्छी मेहमान नवाजी कर रही है और कुछ भी सोचने की कोई ज़रूरत नहीं because हमारे बीच सब कुछ खत्म हो चुका है। तभी गन उसे पीछे से हक कर लेता है तो विमला उसे छोड़ने का बोलती है और कहती है कि अब मैं वो पुरानी वाली स्टूपिड विमला नहीं हूँ जो तुम पे बिलीव कर लूँगी। तो गन कहता है कि नहीं, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला और दोबारा तुम्हें कहीं भी नहीं जाने दूंगा। तो विमला उसके हाथ पे बाइट कर दिया और उसे वहाँ से जाने का बोल देती है ताकि ऑन उसकी फैमिली को हर्ट ना करे। तो यहाँ पे गन उसे समझाने लगता है कि तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं बेबी को और तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा, प्लीज़ मुझ पर बिलीव करो। तो विमला उससे गारंटी मांगने लगती है कि क्या गारंटी है कि जैसे ऑन ने नीफा को मारा है वो वैसे मुझे भी कुछ नहीं करेगी, मेरे पास मॉम है, आंट है और अब ये बेबी है जिसकी केयर मुझे करनी है, सो प्लीज़ हमें जाने दो। और बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। तो गन कहता है कि बट I love you. तो वी कहती है कि पर मेरे अंदर तुम्हारे लिए ये फीलिंग ख़त्म हो चुकी है और अब मैं तुमसे प्यार नहीं करती।
तो ये सुन के गन बहुत ज़्यादा सेंटी और इमोशनल हो जाता है और फिर बंदा बेचारा उदास होकर वहाँ से चले जाता है। और उसके जाते ही विमला भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है और रोने लगती है। एंड सीन भी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होता है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हम लोग देखते हैं कि गन जाके पिम को मिलता है और ऑन सो रही होती है तो वो पिम के साथ बाहर घूमने के लिए चले जाता है। एंड then वो पिम को विमला के बारे में बताता है एंड कहता है कि क्या तुम उसे अपनी फ्रेंड बनाओगी, वो ना बहुत ही अच्छी है, बिल्कुल मीता के जैसी है, तुम्हें पसंद आएगी। बिकॉज अब गन जब विमला से शादी करेगा तो पिम को भी तो वो पसंद आनी चाहिए ना, तो पिम भी उसे ओके बोल देती है। और इधर जब ऑन को ये पता चलता है ना कि गन पिम को बाहर लेके गया है तो उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और उसे लगता है कि पक्का ना गन विमला से मिलाने के लिए लेके गया होगा। एंड वो सीधा गुस्सा आते हुए वी के घर पहुंच जाती है और वो वी की मॉम को बोलती है कि वो अभी गन को बाहर आने का बोले, बट वी की मॉम ना उसे यहाँ पे झूठ बोल देती हैं और कहती हैं कि हाँ गन आया तो था बट वो फिलहाल ना अपनी वाइफ के साथ बाहर घूमने के लिए गया है, his current wife understand. But On ना इस पर बिलीव नहीं करती और वो घर के अंदर घुस जाती है और गन को चिल्ला चिल्ला के बाहर आने का बोलने लगती है। बट अब गन होगा तभी ना बाहर आएगा। बट इस पे ना विकी मॉम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो फटाक से अपना अस्त्र शस्त्र उठा लेती हैं ऑन को मारने के लिए। और वो ऑन को कहती हैं कि अब तुम खुद डिसाइड कर लो कि तुम्हें किससे मार खानी है, इससे या फिर तुम्हारे लिए हॉट बॉटल लेके आऊँ। तो यहाँ पे ऑन उन्हें टोंटबाजी करते हुए कहती है कि जैसी माँ वैसी बेटी, दोनों ही दूसरों के हस्बैंड को चोरी करने में ज़्यादा इंटरेस्ट रखती हैं। तो मॉम को गुस्सा आता है एंड वो उसे अच्छे से ही सुनाने लग जाती हैं और कहती हैं कि अब ये तो बंदों पे डिपेंड करता है ना कि वो किसे चूज़ करना चाहते हैं, और जो गन तुम्हारे साथ कर रहा है उससे तो क्लियर ही है कि उसने किसे चूज़ किया है। और अब गन तुमसे बोर हो चुका है एंड गुड न्यूज़ देती है कि गन ना जल्दी मेरी बेटी से शादी भी करने वाला है, बट डोंट वरी, जैसे ही इनविटेशन कार्ड बन के आते हैं ना हम तुम्हें ज़रूर इनवाइट करेंगे, सो तुम खाना खाने के लिए आ जाना, ओके। तो ऑब्वियस सी बात है कि इस सब पे उनको बहुत ज़ोर का गुस्सा आता है एंड वो उन्हें चिल्लाती हुई कहती है कि गन ऐसा कभी नहीं कर सकता, वो बस मेरा है, मैं उसे कभी किसी का नहीं होने दूंगी, स्पेशली तुम्हारी बेटी का तो बिल्कुल भी नहीं। और गुस्सा करके वहाँ से चले जाती है। देन रास्ते में वो विमला को देखती है जो कि साइकिल से आ रही होती है, तो ऑन को उस पर बहुत गुस्सा आता है एंड वो विमला को अपनी कार से हिट कर देती है, तो विमला साइकिल से नीचे गिर जाती है। बट ऑन को इतने में थोड़ी सेटिस्फाई होना था, वो ना अपनी कार को रिवर्स करती है और विमला के ऊपर ही चढ़ाने वाली होती है, बट तभी वहाँ पे गन पहुँच जाता है। तो अब ऑन गन को थोड़े ही मार सकती है, इसलिए वो फटाक से ब्रेक दबाती है और कार को रोक लेती है और फाइनली विमला गन दोनों बच जाती हैं। बट बेचारी विमला तो शौक की वजह से बेहोश ही हो जाती है। देन फिर ऑन कार से बाहर आती है तो गन यहाँ पे बिल्कुल बॉलीवुड स्टाइल में उसे फिल्मी डायलॉग मारता है कि अगर तुम वी को मारना चाहती हो ना तो पहले तुम्हें मुझे मारना पड़ेगा। हाय। तो ये सुन के ऑब्वियसली ऑन को बहुत जोर का गुस्सा आता है कि लाइक रियली सच्ची तुम उसे इतना ज़्यादा प्यार करते हो, बट बेचारी क्या करे, गुस्सा करके ना वहाँ से चले जाती है। एंड देन वो घर पहुँचती है तो वो वहाँ पे पिम को देखती है बिकॉज गन उसे ऑलरेडी घर छोड़ गया था। एंड देन वो उसे पूछती है कि गन ने तुमसे क्या बोला है, बिकॉज वो तुम्हें बाहर लेके गया था ना। तो वहाँ पे बेचारी पिम उसे विमला के बारे में बता देती है। तो ऑन बेचारी पिम का ब्रेन वॉश करने लगती है एंड उसे विमला के अगेंस्ट भड़का देती है कि लाइक तुम्हारे डैड ना उस लड़की को बहुत ज़्यादा प्यार करने लगे हैं और जल्दी उन दोनों का बेबी भी होने वाला है, फिर डैड तुम्हें बिल्कुल भी प्यार नहीं करेंगे, तुम्हें छोड़ देंगे और जाके उन्हीं के साथ रहेंगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा।
तो ये सब सुन के ना बेचारी पिम को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और वो बहुत ज़्यादा रोने लगती है। और इधर हम लोग गन को देखते हैं जो कि वी को हॉस्पिटल लेके आता है। एंड then जैसे ही विमला को होश आता है ना तो वो गन को अपने सामने देखती है, तो वो उसे पूछती है कि तुम ठीक हो ना, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं आई, और मेरा बेबी वो कैसा है, बिकॉज वो बहुत ज़्यादा वरीड हो रही होती है। तो गन उसे कहता है कि नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ और हमारा बेबी और तुम दोनों ही सेफ हो। और ये सब सुन के बेचारी विमला को रिलैक्स फील होता है कि चलो फाइनली सब ठीक है, किसी को कुछ भी नहीं हुआ। और तब तक वहाँ पे उसकी मॉम एंड आंट भी पहुँच जाती हैं एंड भी उन्हें बताती है कि वो सेफ़ है, उनका बेबी भी सेफ़ है और गन ने उसकी हेल्प की। एंड गन को पूछती है कि क्या ऑन सच में उसे मारना चाहती है, तो गन कहता है कि मैं उसे ऐसा कभी भी नहीं करने दूंगा और वहाँ से चले जाता है। देन वो गुस्साते हुए ऑन के पास जाता है तो ऑन उसे लेक्चर बाजी करती है कि तुमने ना उस लड़की को अच्छे से गार्ड नहीं किया, next time be careful because मैं उसे अपने हाथों से भी मार सकती हूँ। तो गन उसे गुस्साते हुए कहता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम्हें ये सब भी पसंद है, तुम्हें मर्डर करना मजाक लगता है ना, जैसे तुमने नीपा का किया है वैसे ही तुम विमला को भी मारना चाहती हो, है ना। तो ऑन कहती है कि नहीं ये तो बहुत ही कम है और अगर तुम दोबारा से मेरी बेटी को उसके साथ मेल जोल बढ़ाने के लिए लेके गए ना तो इससे और भी ज़्यादा हो सकता है। एंड तभी वहाँ पे पिम भी पहुँच जाती है एंड वो रोते हुए ऑन को हक कर लेती है। तो गन उसे पूछता है कि तुमने पिम को क्या बोला है, हाँ? एंड वो पिम को समझाता है कि वो उसे बहुत प्यार करता है एंड ऑन को वार्न करता है कि अगर दोबारा से तुम वी के साथ ऐसा कुछ भी की ना तो मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला, और गुस्सा करके वहाँ से चले जाता है। देन फिर सीन हॉस्पिटल में शिफ्ट होता है जहाँ पे गन विमला का ख्याल रखते रखते ना वहीं पे सो जाता है। तो बेचारी विमला उसे स्टेयर कर रही होती है एंड सोच रही होती है कि उसे गन को माफ़ कर देना चाहिए या फिर नहीं। और इधर हम ऑन को देखते हैं जो कि एक क्लब में बैठ के ड्रिंक कर रही होती है एंड वो खुद की फिंगर को थोड़ा सा कट कर लेती है तो उसे थोड़ी सी ब्लीडिंग होने लगती है। बट तब भी वहाँ पे एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जो कि ऑन की फिंगर को अपने मुंह में रख लेता है और ये वाला पार्ट ना यहीं पे कंप्लीट होता है। एंड अब ये न्यू कैरेक्टर कौन है, क्यों आया है, इसके बारे में हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा। सो ये वाला पार्ट यहीं पे कंप्लीट होता है। Then see you for the next video. Sayonara, bye bye and thanks for watching.